हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम मैथ्स का फर्स्ट चैप्टर करने वाले हैं जिसका नाम है रोमन न्यूमरल्स। ये हम करेंगे, ठीक है। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर कमेंट सेक्शन में नहीं लिंक रहा तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखना है, वहाँ पे एक लिंक रहेगा प्लेलिस्ट का, जिस पे आप क्लिक करोगे तो आपको पांचवी क्लास के सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। चलो भी हम स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे आपको क्या है, रोमन न्यूमरल्स। रोमन न्यूमरल्स क्या होता है बच्चों, उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। मैं आपको बता देता हूँ, देखो रोमन न्यूमरल्स हम जो नंबर्स लिखते हैं वन टू थ्री, जैसे देखो यहाँ पे आप देख सकते हो ये कैसे है, one two three four five six, ये हो गया है इंटरनेशनल नंबर, ठीक है। इसको हम इंटरनेशनल नंबर बोलते हैं। रोमन न्यूमरल क्या होता है, रोम वो हम आज देखेंगे। जो इस इंटरनेशनल नंबर की जगह जो इस्तेमाल किया जाता है दूसरा नंबर, उसको हम रोमन न्यूमरल बोलते हैं। यहाँ पे देखो कुछ आपको दिखाया घड़ी में कैसे है, आपने देखा होगा ऐसे कोई कोई घड़ी में, इसको ही हम रोमन न्यूमरल बोलते हैं, ओके। तो अभी देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, गीता। गीता क्या बोल रही है देखते हैं, this clock doesn't have numbers. देखो क्लॉक मतलब क्या होता है, घड़ी। तो देखो ये गीता क्या बोल रही है कि ये जो घड़ी है इसमें नंबर नहीं है। आगे क्या बोल रही है देखो, it has some symbols instead. Symbols मतलब आप बोल सकते हो निशानी, आप बोल सकते हो, ठीक है। तो गीता क्या बोल रही है कि इसमें कुछ सिंबल्स है, बोलिए कि इसमें नंबर नहीं है, नंबर की जगह कुछ सिंबल्स है, ओके। अब देखो टीचर क्या बोल रही है गीता से, टीचर बोल रहे हैं yes Geeta these are Roman numerals. Teacher बोल रही है हाँ गीता, इसे हम रोमन न्यूमरल्स बोलते हैं, मतलब रोमन में नंबर्स। जैसे हम नंबर वन टू थ्री लिखते हैं, वैसे रोमन जो नंबर रहते हैं वो ऐसे लिखे जाते हैं, टीचर ने बोला, ठीक है। देखो वन टू थ्री ये ऐसे लिखा हुआ है, ओके। आगे देखते हैं, अभी देखो टीचर आगे क्या बोल रहे हैं, in Europe in the old times Roman capital letters were used to write numbers. Old time मतलब पुराने समय में, रोमन कैपिटल लेटर क्या, जैसे हमारा हम जो ए बी सी डी पढ़ते हैं उसमें कैपिटल लेटर रहता है, वैसे रोमन भाषा का हमें बोला गया है, ठीक है। तो टीचर क्या बोल रही है देखो कि पुराने समय में जो यूरोप में पुराने समय में जो वहाँ के लोग थे वो रोमन कैपिटल लेटर का इस्तेमाल करके नंबर्स लिखते थे, जो ऐसे रहते हैं, ठीक है। आगे देखो क्या है, that is why they were called Roman numerals. That is why मतलब इस कारण, कॉल मतलब कॉल मतलब आप बोला जाना, क्या बोल रहे हैं कि इस कारण ये जो नंबर है इसे हम रोमन न्यूमरल्स बोलते हैं, क्योंकि रोमन जो रोमन कैपिटल लेटर है उसका इस्तेमाल करके इस नंबर्स को लिखा गया है, ओके। आगे देखो क्या है, the letter I was the symbol used for one.
V for five and X for ten. यहां पे देखो क्या बोला गया है कि रोमन न्यूमरल में जो आई लेटर रहता है इसका हम इस्तेमाल करते हैं वन लिखने के लिए। हम वन की जगह आई को लिखते हैं और फाइव जो हमारा रहता है पांच, उसकी जगह हम वी को लिखते हैं। अगर आपको फाइव लिखना है तो रोमन में आप वी लिखोगे और अगर आपको टेन लिखना है रोमन में तो आप एक्स लिखोगे, ठीक है। मतलब अगर देखो हमें वन, वन लिखना है रोमन में तो हम क्या लिख देंगे, आई लिख देंगे। अगर हमें समझ लो यहाँ पे क्या दिया, फाइव लिखना है, फाइव लिखना है तो हम क्या लिख देंगे, वी लिख देंगे। और अगर हमें टेन लिखना है तो हम क्या लिख देंगे, टेन की जगह हम लिख देंगे एक्स। ये रोमन न्यूमरल होते हैं, ठीक है। इसका इस्तेमाल करके हम रोमन में नंबर्स लिख सकते हैं, ठीक है बच्चों। यहाँ पे आप घड़ी में देख सकते हो, देखो वन ऐसे रहता है, टू ऐसे रहता है, थ्री देखो ऐसे रहता है, फोर ऐसे, फाइव ऐसे, सिक्स ऐसे, तो ये पूरा दिया गया है। आपको अच्छे से समझ में आएगा। हम आगे पढ़ते हैं वहां पे, ओके। आगे देखो, अभी देखो यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, आगे है in this method there was no symbol for zero. Method मतलब क्या होता है, तरीका, सिंबल मतलब निशानी। क्या यहाँ पे बोल रहे हैं कि ये मेथड में, ये तरीके में जो नंबर हम इस तरीके से जो लिखते हैं, कौन से तरीके से, रोमन न्यूमरल्स जो रोमन तरीके से लिखते हैं, उसमें जीरो का कोई भी सिंबल नहीं रहता है। जैसे हम जीरो ऐसे लिखते हैं तो रोमन में अगर हम one two, one two three लिखेंगे तो उसमें जीरो आता ही नहीं है, उसमें जीरो है ही नहीं, ठीक है। डायरेक्ट नंबर वन से स्टार्ट होता है, ओके। तो आपसे अगर कोई बोले रोमन में जीरो लिख के बताओ तो आप बोल सकते हो रोमन न्यूमरल्स में जीरो, अ, जीरो लिखते ही नहीं है, डायरेक्ट वन से स्टार्ट करते हैं, okay. There are certain rules for writing numbers using the Roman numerals. Rules मतलब नियम, राइटिंग मतलब लिखना। क्या यहाँ पे बोल रहे हैं कि रोमन न्यूमरल्स लिखने के लिए कुछ नियम है, कुछ रूल है जिन्हें पालन करना है, ओके। क्या वो नियम है, क्या रूल है, हम देखते हैं। Let us see how to write one to twenty using these rules and the symbols one, five and ten. अब क्या बोला गया है कि चलो अब हम देखते हैं कि जो रोमन न्यूमरल्स है उन्हें वन से लेकर ट्वेंटी मतलब एक से लेकर बीस तक कैसे लिखा जाता है इन सिंबल्स का इस्तेमाल करके। किन सिंबल्स का? वन जो आई की जगह हम आई जो है वन के लिए वो, वी जो फाइव के लिए यूज करते हैं वो, एक्स जो हम टेन के लिए यूज करते हैं वो। अब देखो बच्चों, अब आगे जितना भी हमें आएगा चैप्टर में ये सिंबल, हम इसे क्या पढ़ेंगे, आई को हम वन पढ़ेंगे, वी को हम फाइव पढ़ेंगे, एक्स को हम टेन पढ़ेंगे, तभी हम अच्छे से समझ पाएंगे। अब आपको ध्यान में रख लेना है, जहां पे आई आएगा आप समझ लो वन है वो, जहां पे वी आएगा उसको समझ लेना वो फाइव है, जहां पे एक्स है वो समझ लेना टेन है। ओके, आगे देखते हैं। रूल वन, रूल वन मतलब नियम वन। पहला नियम क्या है देखते हैं। If either of the symbols one और ten is written consecutively two और three times, their sum total is the number they make.
कंसेक्यूटिवली मतलब क्या होता है बच्चों, लगातार, ठीक है। टू और मोर मतलब, सॉरी, टू और थ्री मतलब आपको मालूम है दो या तीन बार, ठीक है। सम मतलब एडिशन, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या बोला गया है आपको कि अगर जो ये सिंबल्स है वन और टेन के लिए ये लगातार दो या तीन बार लिखे जाए तो ये नंबर का जो एडिशन है, जो नंबर को हम मिलाकर जो नंबर बनता है वो होता है, ठीक है। जैसे कि आप देखो यहाँ पे, अभी देखो ये सिंबल आपको मैं एग्जांपल पहले दिखा देता हूं। ये सिंबल का मतलब क्या होता है, अभी हमने देखा था, इसका क्या मतलब होता है, बिल्कुल सही, इसका मतलब होता है वन। अब देखो मैंने इसके आगे एक और लगा दिया, तो अब इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया आपको देखो वन वन दो वन हो गया है, तो ऐसे ऐड कर देना दोनों को, ठीक है, मिला देना है। कितना हो जाएगा, वन प्लस वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। एक और मैंने इसके आगे लगा दिया तो कितना हो गया, देखो one plus two plus, sorry one plus one plus one, तो देखो थ्री हो गया ना, तो ऐसे थ्री हो जाएगा। तो वही बोला है कि अगर ये जो नंबर्स है अगर लगातार आएंगे तो इन, इन नंबर्स को जो मिलाकर जो नंबर हमें मिलेगा ऐड करके वो नंबर बनता है। देखो यहाँ पे एग्जाम्पल आपको दिया है, क्या है देखो दो बार देखो वन लिखा हुआ है तो क्या हो जाएगा, वन प्लस वन टू हो जाएगा। देखो एक्स किसके लिए इस्तेमाल होता है, एक्स टेन के लिए इस्तेमाल होता है। तो देखो एक्स को दो बार लिख दिया है तो मतलब टेन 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 दो बार आ गया, तो टेन प्लस टेन कितना हो जाएगा, अगर टेन को हम मिलाए कितना हो जाएगा, दो टेन को, तो दो टेन को जब हम मिलाएंगे देखो एक टेन इसके लिए और दूसरा टेन इसके लिए, दोनों को हम मिला देंगे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अब वन को तीन बार लिखा है, देखो roman numerals में एक दो तीन। अब तो हम इसको जोड़ते हैं, देखो पहला ये वन हो गया, दूसरा ये वन हो गया, तीसरा ये वन, तो, तो तीनों वन को हम जोड़ देते हैं, one plus one plus one. अब इसको, इसका सम क्या हो जाएगा, टोटल क्या हो जाएगा, one plus one two plus one three, तो यहाँ पे आपको थ्री लिख देना है ऐसे ही, ठीक है। अगर ये नंबर्स एक साथ आएंगे तो उस नंबर का मतलब क्या होता है वो आपको पहले, पहले जानना है। जैसे एक्स का मतलब क्या होता है टेन, तो दो एक्स है तो टेन प्लस टेन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी, ऐसे आपको करना है, ठीक है। ये रूल नंबर वन हो गया। अब रूल नंबर टू देखते हैं हम, नियम टू क्या है। देखो रूल टू क्या है, द सिंबल्स वन और ten can be, can be repeated consecutively for a maximum of three times. यहां पे आपको क्या बोला है कि जो सिंबल है वन और टेन, इन दोनों नंबर को हम एक साथ तीन बार ही लिख सकते हैं, तीन से ज्यादा बार नहीं लिख सकते हैं। अभी देखो मैंने आपको बताया था यहाँ पे क्या बताया था आपको कि थ्री लिखने के लिए जो सिंबल है थ्री के लिए उसको हम तीन बार लिखेंगे, तब तीनों को प्लस करके हम थ्री मिलेगा। लेकिन अगर आपको फोर लिखना हो तो आप इसको चार बार नहीं लिख सकते, क्योंकि roman numerals में एक नियम है, एक रूल है कि अगर आपको कोई भी नंबर लिखना है लगातार तो आप सेम नंबर को लगातार तीन बार ही लिख सकते हो।
उससे ज़्यादा नहीं लिख सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए अगर आपको फोर लिखना है तो कुछ अलग नंबर का आपका, आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा, कुछ अलग नियम है उसमें, ओके। वो आगे हम देखते हैं। देखो आगे क्या है, the numerals five is never repeated consecutively. अब देखो यहाँ पे क्या बोला है कि जो फाइव जो नंबर है, जो हम फाइव के लिए जो हम सिंबल यूज करते हैं, इसको हम कभी भी लगातार दो बार नहीं लिख सकते हैं, तीन बार की तो बात ही नहीं है, हम इसको दो एक ही बार सिर्फ लिख सकते हैं। अगर आपको समझो टेन लिखना है तो आप ऐसे दो दो बार फाइव नहीं लिख सकते हो, इसको सिर्फ आप एक बार ही लिख सकते हो, ओके। यहाँ पे वो बोला गया है। ये हो गया नियम टू। अब देखते हैं नियम नंबर थ्री, रूल नंबर थ्री क्या है। यहाँ पे देखो, व्हेन either वन और five is written on the right of the symbol of a bigger number, its value is added to the value of the bigger number. अब यहाँ पे आपको क्या बोला गया है, जब देखो जो वन है और फाइव है, ये दोनों जब ये दोनों जब कोई भी बड़े नंबर के राइट साइड में मतलब दाहिनी तरफ लिखा जाएगा, तब क्या होएगा, इसका जो भी वैल्यू रहेगा वो नंबर के साथ जुड़ जाएगा, ठीक है, नंबर के साथ ऐड हो जाएगा। कौन से नंबर के साथ, जो बड़ा नंबर है उसके साथ। अभी देखो मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे एग्जाम्पल आपको दिया गया है। देखो ये क्या है, ये फाइव है, ये सिंबल किसका फाइव है। इसके देखो राइट साइड में, इसके दाएँ साइड में क्या है, देखो वन है। तो देखो हमने क्या अभी पढ़ा है, अगर राइट साइड में बड़े नंबर के राइट साइड में ये सिंबल रहे तो क्या होएगा, ये, ये बड़े नंबर के साथ जाके मिल जाएगा। देखो ये फाइव है और ये वन है, तो फाइव प्लस वन क्या हो गया, सिक्स, ठीक है। तो ये नंबर जाके वन जो छोटा नंबर है वो फाइव से जाके ऐड हो जाएगा, सिक्स हो गया, ठीक है। अभी देखो इसके आगे, अब ये सेवन है, देखो ये फाइव है यहाँ पे, उसके आगे देखो दो वन का सिंबल दिया हुआ है। तो देखो क्या है, बड़ा नंबर कौन सा है, ये फाइव वाला बड़ा, ये सिंबल बड़ा वाला है, तो ये क्या हो गया, वन प्लस वन टू हो गया। तो ये क्या करना, फाइव प्लस टू सेवन, तो जो टू है ये छोटा नंबर है तो ये जाके फाइव से मिल जाएगा। अभी यहाँ पे देखो ये तो फाइव का सिंबल हो गया और देखो ये तीन बार वन का सिंबल दिया गया, तो कितना बन जाएगा, ये थ्री हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लिखना है फाइव प्लस थ्री, तो देखो थ्री छोटा नंबर है तो क्या आएगा, ये फाइव के साथ जाके मिल जाएगा, एट बन जाएगा, ठीक है। अभी आगे देखो यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, यहाँ पे आपको एक्स है, एक्स का मतलब क्या होता है टेन। अब टेन के आगे देखो कौन सा सिंबल है, आई का है, जिसका मतलब होता है वन। तो देखो ये छोटा नंबर है, ये बड़े नंबर के राइट साइड पे, तो क्या होएगा, ये बड़े नंबर से जाके मिल जाएगा छोटा नंबर, तो क्या हो जाएगा टेन प्लस वन इलेवन। उसी तरह देखो यहाँ पे है आपको, यहाँ पे टेन है, यहाँ पे दो आई का सिंबल है मतलब टू है, तो देखो टेन प्लस टू ये टू बड़े नंबर से जाके मिल जाएगा, ट्वेल्व बन जाएगा। उसी तरह देखो यहाँ पे, यहाँ पे एक्स मतलब टेन है, यहाँ पे तीन आई मतलब थ्री है, तो क्या आएगा टेन प्लस थ्री थर्टीन।
यहाँ पे देखो आपको क्या है, यहाँ पे एक्स है, मतलब क्या हो गया, फाइव, सॉरी टेन है। उसके बाद बाजू में देखो फाइव है, ये वी का सिंबल क्या होता है, फाइव। तो देखो ये बड़े नंबर के राइट साइड पे है, तो ये बड़े नंबर से जाके मिल जाएगा, कितना हो जाएगा, टेन प्लस फाइव फिफ्टीन हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे आपको एक्स मतलब टेन दिया हो गया है, उसके राइट साइड पे क्या है, सिक्स है। तो क्या होएगा, जो छोटा नंबर है, जो ये छोटा नंबर जाके बड़े नंबर से मिल जाएगा, तो क्या होएगा, देखो ten plus five plus one, तो क्या हो जाएगा, ten plus five plus one क्या हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा, ठीक है। ऐसे आपको लिखना है, ओके। अब ये आपको ध्यान में रखना है कि अगर कोई भी छोटा नंबर बड़े नंबर के राइट साइड पे रहेगा तो वो बड़े नंबर से जाकर मिल जाएगा, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब देखो rule number four, rule number four क्या है, नियम four, when one is written on the left of five और ten then its value is subtracted from the value of five और टेन। अब देखो यहाँ पे आपको क्या बोला गया, आप ध्यान से सुनना। आपको यहाँ पे बोला गया है कि जो आई है, जो वन का सिंबल है, अगर ये वन फाइव के या तो टेन के लेफ्ट में लिखा होगा, मतलब बाएं में अगर लिखा होगा, तो क्या होएगा, ये वन इससे सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, मतलब इससे वन घटा दिया जाएगा, ओके। इसमें क्या था, अगर राइट साइड पे नंबर आता है ये सब तो जोड़ दिया जाता है, मिल जाता है, लेकिन अगर लेफ्ट साइड पे आएगा, अगर बाईं तरफ आएगा तो उसको घटा दिया जाएगा, ठीक है। आगे देखो क्या है, however the symbol I is not written more than once before five और टेन। क्या बोला गया है, जो सिंबल वन है इसे हम अगर ये जो फाइव है और जो टेन है ये इससे पहले हम एक ही बार लिख सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं लिख सकते हैं, ओके। मतलब अगर आपने समझ लो ऐसे लिख दिया है, देखो एक बार हम इसको पहले लिख दिया है नंबर से फाइव से पहले, तो हम दो बार इसको नहीं लिख सकते, सिर्फ एक ही बार हम लिख सकते हैं। ये इसका रूल है, नियम है। अब देखो आपको एग्जाम्पल दिया गया है, यहाँ पे देखो क्या है, ये सिंबल किसका है, पहला वाला ये है वन का, और ये दूसरा वाला किसका है, फाइव का है। तो देखो अब बाईं तरफ वन आ रहा है, तो हम इस बार क्या करेंगे, घटाएंगे, फाइव में से वन निकाल देंगे, तो क्या होगा, फाइव माइनस वन, तो पांच में से आपने एक निकाल दिया, कितना बचा, चार बचा, फोर हो जाएगा, ठीक है। अगर यही सिंबल इसकी दाईं तरफ रहता, इसके राइट साइड रहता, तो ये पांच से जाके मिल जाता, तो फाइव प्लस वन हो जाता, तो सिक्स हो जाता। लेकिन ये बाईं तरफ है तो आपको घटाना है, ठीक है बच्चों। आगे देखो क्या है, अब देखो इसमें देखो ये एक्स, देखो पहले क्या है, आई का सिंबल किसका रहता है, वन का, एक्स किसका रहता है, टेन का। तो अब देखो ये टेन के बाईं तरफ है वन, तो हम क्या करेंगे, इसको टेन माइनस वन कर देंगे, ठीक है, घटा देंगे तो नाइन बन जाएगा, ओके। अगर यही दाईं तरफ रहता तो टेन प्लस वन हो जाता है, लेकिन बाईं तरफ होने की वजह से क्या आएगा, टेन माइनस वन रहेगा, ओके। आगे क्या है देखो, but the number eight is not written as यहाँ पे देखो आपको ये सिंबल दिया है, क्या बोला गया है कि अगर आपको 8 लिखना रहे तो हम उसको ऐसे नहीं लिख सकते हैं, ऐसे हम नहीं लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि एक नियम है कि अगर आप नंबर के बाईं तरफ ये लिख रहे हो, 1 का सिंबल जो आई है वो एक ही बार लिख सकते हो, एक से ज़्यादा नहीं। नहीं तो अगर एक से ज़्यादा बार लिख सकते तो आप ऐसा लिख सकते थे, लेकिन ये नियम है एक से ज़्यादा बार आप नहीं लिख सकते हो। ओके, आगे देखते हैं। आगे आपको we have to think a little differently to write the numbers 14 and 19। मतलब क्या बोला गया है कि हमें थोड़ा अलग तरीके से सोचना पड़ेगा 14 और जो 19 मतलब जो 14 और 19 नंबर है इनको लिखने के लिए। अब देखो यहाँ पे क्या है, 14 is equal to ten plus one plus one plus one plus one. यहाँ पे क्या आपको बोला है कि जो 14 है उसको लिखने के क्या लिखा है, देखो पहले आपको 10 लिख दिया, उसके बाद 4 बार देखो आपको plus one plus one plus one लिखा है। तो यहाँ पे देखो अगर आप इन सबको जोड़ के देखोगे तो 14 बनता है, लेकिन हमने ऊपर अभी पढ़ा है रोमन न्यूमरल्स में क्या नियम रहता है कि आप 1 का जो सिंबल है उसको बस 3 ही बार आप इस्तेमाल कर सकते हो, 3 ही बार लिख सकते हो, 3 से ज़्यादा बार हम नहीं लिख सकते हैं। तो इसमें हम ऐसे एक्स डाल के 3 बार 1 1 1 तो नहीं लिख सकते हैं। ओके, 10 की जगह एक्स डाल दिए और 1 की जगह 4 बार आई डाल दिए, ऐसा तो नहीं लिख सकते हैं ना, ये नियम है ना, हम 3 ही बार आई को लिख सकते हैं। तो उसके लिए हम अलग तरीके से देखते हैं क्या है। However we do not use the symbol I consecutively more than 3 times. देखो यहाँ पे वही बोला है कि कैसे भी हम जो आई है, जो 1 का सिंबल है, उसको 3 से ज़्यादा बार इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो 14 लिखने के लिए हम इसको 4 बार नहीं लिख सकते हैं, जो ये 1 का सिंबल है। तो क्या करेंगे, hence we shall think of the number 14 as 10 plus 4 instead. क्या बोला है कि इसलिए हमें जो 14 नंबर लिखना है, जो 14 नंबर लिखना है, उसके लिए हमें क्या सोचना चाहिए, 10 प्लस 4 ऐसे हमें सोचना चाहिए, ना कि 10 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 ऐसे नहीं सोचना चाहिए, 10 प्लस 4 सोचना चाहिए, ऐसे पॉसिबल है। ठीक है, आगे क्या देखो, then using the symbol 4 4 4 we write 14 as 14 this symbol. तो क्या बोला गया है, इसलिए हम ये जो 4 का सिंबल है, हमने ऊपर देखा है अभी, देखो 4 का सिंबल, अ, 4 का सिंबल हम ऐसे लिखते हैं, देखो यहाँ पे 4 है ऐसे। तो इस सिंबल का इस्तेमाल करते हुए हम क्या करेंगे, पहले देखो आपको 14 लिखने के लिए पहले आपको एक्स का सिंबल डालना है, मतलब 10, उसके बाद आपको 4 डालना है, 4 का सिंबल। तो क्या होगा, ये 10 हो गया, ये 4 हो गया, तो 10 प्लस 4 कितना हो जाता है, 14। इस तरीके से आप 14 लिख सकते हो। आगे क्या देखो, similarly we shall think of the number 19 as 10 plus 9 and write it as this symbol. तो क्या बोला गया है कि हमें 19 भी लिखने के लिए क्या करना चाहिए, 10 प्लस 9 सोचना चाहिए और इसको ऐसे लिखना चाहिए। कैसे, पहले आपको x लिख देना है, फिर आपको 1 का सिंबल, फिर आपको x, तो ये 19 बन जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं, अभी आगे आपको क्या दिया हुआ है, दस, to write the numbers from 1 to 20 in Roman numerals we first distribute a given numbers into groups of 10, 5 and 1, then apply the rules given above. क्या बोला गया है कि इसलिए अगर हम हमें roman numerals लिखना रहे, अ, 1 टू 20, तो हम क्या करते हैं, हम पहले जो नंबर्स हमें दिए गए हैं 10, 5 और 1, इसमें हम इसको बांटते हैं और ऊपर का जो नियम है उसमें हम उसको अप्लाई करके हम लिखते हैं 1 टू 20 रोमन में, ठीक है। क्योंकि देखो आप देखोगे रोमन में सिर्फ तीन ही सिंबल है, एक तो 1 का है जो आई होता है, फाइव, 5 का है जो वी होता है और 10 का है जो एक्स होता है। इन्हीं तीनों सिंबल्स का इस्तेमाल करके हम 1 से 20 तक नंबर लिखते हैं। ओके, इसके लिए देखो यहाँ पे आपको बताया गया 10, 12 कैसे आप लिखोगे, 12 में देखो पहले तो हम एक्स के लिए, अ, सॉरी 10 के लिए हम एक्स लिख देंगे और देखो फिर बचता है 2, 10 में कितना हम जोड़ेंगे तो 12 बनेगा, 10 में देखो हम 2 जोड़ेंगे 12 बनेगा। तो हम देखो जो आ-, आई है जो 1 का सिंबल है तो उसको हम 2 बार कर सकते हैं, क्योंकि हम इसको ज़्यादा से ज़्यादा 3 बार कर सकते हैं, तो 2 बार कर देंगे कितना हो जाएगा 12, ये 12 बन गया, ठीक है। अब सेवन, 7 के लिए देखो हम पहले 5 वाला सिंबल लिखते हैं, 5 वाला सिंबल कैसा रहता है, ऐसे रहता है, और 1 वाला सिंबल 2 बार कर देंगे तो देखो ये 1 वाला सिंबल 2 बार हो गया, तो ये देखो 7 ऐसे हो जाएगा। 18, अब देखो 18 के लिए हम पहले 10 का सिंबल एक्स ये बना देंगे। अब देखो अब 18 के लिए तो, तो जो आई का सिंबल रहता है ये 1, इसको तो हम 8 बार लिख नहीं सकते क्योंकि ये नियम है कि हम इस नंबर को सिर्फ 3 बार लिख सकते हैं। और जो 5 का सिंबल है वी, जो ये वी फाइव का सिंबल है, इसको भी हम 1 से ज़्यादा बार नहीं लिख सकते, ये भी एक नियम है। तो हमको क्या करना है, हम एक काम करेंगे, पहले एक्स 10 के लिए एक्स लिख देंगे, 5 के लिए वी लिख देंगे, अब बचता है 3, 10 प्लस 5 कितना होता है 15, हमें 18 चाहिए तो 3 बचता है, तो 3 के लिए हम क्या करेंगे, ये 3 वाला जो सिंबल रहेगा उसको हम 3 बार, 1 वाला सिंबल जो रहेगा उसको हम 3 बार लिख देंगे। तो देखो इस तरीके से बन जाएगा हमारा 18, ठीक है। आगे देखते हैं अभी, आगे देखो अभी आ-, आपको प्रॉब्लम सेट में क्या दिया गया है। प्रॉब्लम सेट में आप देखोगे आपको पहले क्या है, write all the numbers from 1 to 20 using Roman numerals. आपको क्या बोला गया है कि आप roman numerals का इस्तेमाल करते हुए 1 से 20 तक नंबर लिखो। तो देखो आपको क्या करना है, आप पेंसिल और बुक लेके बैठो, मैं आपको बताता हूँ कैसे लिखना है। मैंने आपके लिए लिख के रखा है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे आपको दिया गया question, write all the, uh, numbers from 1 to 20 using Roman numerals. तो देखो मैंने आपके लिए लिख के रखा है। देखो 1 के लिए हम कौन सा सिंबल इस्तेमाल करते हैं, आपको बताया था मैंने आई, तो 1 के लिए आई हो गया, ये 1 हो गया। अब 2 लिखना है आपको, 2 के लिए क्या करना पड़ेगा, ये आई को 2 बार लिख देंगे हम, तो क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा।
थ्री के लिए हमको क्या लिखना है, ये आई को जो ये आई है इसको हम तीन बार लिख देंगे तो ये थ्री बन जाएगा, ठीक है, क्योंकि देखो वन टू थ्री। अब फोर, फोर के लिए हमें कैसे लिखना है, देखो हमने ये नियम पढ़ा था कि क्या रहता है, इसको हम तीन से ज्यादा बार नहीं लिख सकते हैं। अब फोर के लिए तो आप ऐसा कर नहीं सकते हो, ये आई को चार बार लिख दो, नहीं, वैसा नहीं हो सकता है। आपको क्या करना है, आपको देखो ये फाइव वाला नंबर लिखना है और उसके बाईं तरफ वन लिख देना है, क्योंकि ये नियम है अगर बाईं तरफ कोई नंबर रहे तो वो बड़े नंबर से घटा दिया जाता है। तो देखो ये फाइव हमने लिख दिया, इसके बाईं तरफ हमने वन लिख दिया, तो फाइव माइनस वन कितना हो जाएगा, फोर, तो फोर का सिंबल ऐसे है। आगे देखो फाइव, फाइव का सिंबल कैसे है, वी रहता है, ये फाइव हो गया। सिक्स का सिंबल देखो, हम्म, आगे आते हैं हम, सिक्स का सिंबल देखो कैसे रहेगा, ऐसे रहेगा, ये वी और वन, क्योंकि जो भी नंबर, जो भी छोटा नंबर अगर बड़े नंबर के दाहिनी तरफ आता है, दाएं तरफ आता है, तो उसको हम बड़े नंबर से जोड़ देते हैं। तो आपको सिक्स ऐसे लिखना है। सेवन कैसे आपको लिखना है, सेवन ऐसे लिखना है, बड़े नंबर के आगे आपको दो वन लिख देना है, तो five plus one, six plus one, seven ऐसे लिखना है। एट, एट के लिए कैसे आपको लिखना है, आपको फाइव लिखना है, उसके आगे plus one, six plus one, seven plus one, eight ऐसे लिखना है, ठीक है। अगर यही नंबर इसकी बाईं तरफ रहते तो इससे ये क्या होते, घटा दिए जाते। अभी हम इसमें जोड़ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ये दाहिनी तरफ है। आगे देखो अभी आपको नाइन है, नाइन में देखो आपको क्या करना है। अब देखो हम इसमें तो तीन से ज़्यादा इस्तेमाल कर नहीं सकते हैं कि एट के बाद हम नाइन के लिए एक और ऐसे आई आगे लिख दें, क्योंकि ये नियम है कि तीन से ज़्यादा ये नंबर इस्तेमाल नहीं हो सकते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको जो टेन रहता है, टेन के लिए कौन सा नंबर रहता है, एक्स, तो टेन से पहले हमें वन लिख देना है, तो क्या होएगा, बाईं तरफ है ना, तो टेन में से वन माइनस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा नाइन, ये ये नाइन बन जाएगा। नाइन के लिए हम ये लिखते हैं। अब क्या आएगा टेन, टेन के लिए कौन सा सिंबल रहता है आपको पता है, एक्स। रोमन में हम टेन के लिए एक्स का इस्तेमाल करते हैं, ओके। आगे देखते हैं, अभी देखो आपको इलेवन के लिए क्या है, आपको टेन का नंबर लिखना है, उसके आगे वन लिख देना है, तो टेन प्लस वन इलेवन हो जाएगा। ट्वेल्व के लिए देखो, देखो ऐसा नंबर रहेगा। ट्वेल्व के लिए क्या, आपको पहले टेन, टेन में देखो दो ऐड कर देना है, तो ये ट्वेल्व हो गया। उसके आगे देखो आपको थर्टीन ऐसे लिखना है, टेन, उसके आगे तीन बार आपको आई लिख देना है, तो ten plus three thirteen. Fourteen देखो आपको कैसे लिखना है, फोर्टीन के लिए आपको टेन लिखना है, उसके आगे ऐसे फोर बना देना है, क्योंकि देखो ये तीन के बाद तो ऐसा हम नहीं कर सकते, एक और आई लिख के हम फोर्टीन लिख दे, क्योंकि नियम है इस नंबर को तीन से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं कर सकते हम, ओके। तो यहाँ पे फोर्टीन आपको ऐसे लिखना है। फिफ्टीन आपको कैसे लिखना है, टेन और फाइव फिफ्टीन, टेन प्लस फाइव फिफ्टीन, क्योंकि ये नियम है बड़े नंबर के आगे जो भी छोटा नंबर रहेगा बड़े नंबर के दाएं तरफ जो भी छोटा नंबर रहेगा वो बड़े नंबर से जाके मिल जाएगा। तो ये टेन है, ये फाइव है, ten plus five fifteen. Sixteen कैसे रहेगा देखो, टेन और इसके आगे देखो सिक्स है, तो ten plus six sixteen, sixteen ऐसे हम लिखेंगे। सेवनटीन हम ऐसे लिखेंगे। एटीन का कैसे रहेगा, ये रहेगा सिंबल। नाइनटीन का देखो हम ऐसे लिखेंगे, टेन और प्लस देखो नाइन हो गया, नाइनटीन हम नाइन में यहाँ पे ऐसे लिखे थे, तो देखो टेन हम लिखेंगे फिर उसमें नाइन लिख देंगे, तो ten plus nine nineteen. Twenty कैसे रहेगा, दो बार एक से आपको लिख देना, ये ट्वेंटी बन जाएगा, ठीक है, ऐसे आपको लिखना है। ओके, आगे भी हम देखते हैं, आगे हमको क्या दिया गया है एक्सरसाइज में। आगे अभी आप देखो सेकंड में आपको है write the following numbers using the international numbers. आपको देखो यहाँ पे बोला गया है कि जो ये नंबर्स है रोमन में दिए गए हैं, इसको क्या करना है, आपको इंटरनेशनल नंबर में लिखना है। इंटरनेशनल नंबर क्या होता है, देखो ये one two three four five, ये सब जो हम लिखते हैं नंबर, हम स्कूल में पढ़ते हैं, ये सब इंटरनेशनल नंबर है। तो क्या बोला गया है, इन नंबर का जो इंटरनेशनल नंबर होता है वो आपको लिखना है, ठीक है। तो देखो मैंने यहाँ पे आपके लिए लिख के रखा है, देखो कैसा रहेगा। पहले देखो आपको क्या दिया, वी। वी मतलब क्या होता है, हमने देखा था वी कौन से नंबर का सिंबल है, फाइव का है, तो ये हो गया फाइव। उसके आगे सेकंड में देखो आपको क्या है, वी के आगे देखो दो आई का सिंबल है, आई का सिंबल को क्या रहता है, वन रहता है। तो हमने ये भी पढ़ा था कि बड़े नंबर के आगे अगर छोटा नंबर रहे तो वो बड़े नंबर से जाके मिल जाता है। तो ये फाइव है और ये दोनों वन है, तो क्या हो जाएगा, five plus one six plus one seven, तो ये सेवन हो गया। एक्स, एक्स किसका सिंबल हमने देखा था, टेन का है, ठीक है, तो हम टेन लिख देंगे। उसके बाद देखो आपको क्या है, आपको है ये ये वाला सिंबल। तो देखो एक्स किसका सिंबल रहता है, टेन का। उसके आगे देखो आई है, तीन आई है, आई किसका सिंबल रहता है, वन का। और हमने क्या पढ़ा था, अगर बड़े नंबर के आगे छोटा नंबर रहे बड़े नंबर की दाईं तरफ, तो वो बड़े नंबर से जाके मिल जाता है। तो क्या होगा देखो ये टेन है और ये वन है, तो क्या होगा ten plus one eleven plus one twelve plus one thirteen, यहाँ पे थर्टीन आ जाएगा, ठीक है। आगे देखो फिफ्थ में आपको क्या है, फिफ्थ में आपको देखो ये सिंबल क्या है, एक्स क्या रहता है, टेन रहता है, और वन क्या रहता है, अरे सॉरी आई क्या रहता है, वन रहता है, और ये जो वी का सिंबल क्या रहता है, फाइव रहता है। तो क्या होएगा देखो यहाँ पे जो ये बड़ा नंबर है इससे पहले आई आ रहा है, इससे पहले मतलब वन आ रहा है, तो फाइव में से वन क्या होएगा, अगर हमने देखा था, हमने पढ़ा था कि अगर बड़े नंबर के बाईं तरफ कोई नंबर रहता है तो वो नंबर से जाकर माइनस हो जाता है, तो फाइव में से वन निकल जाएगा, फोर हो जाएगा। और ये क्या है, ये हमारा टेन है, तो टेन प्लस फोर कितना हो जाएगा, फोर्टीन। आगे देखो सिक्स में आपको क्या दिया हुआ है, यहाँ पे आपको एक्स मतलब टेन दिया हुआ है, और यहाँ पे वी मतलब फाइव है, और यहाँ पे आई मतलब वन है। तो देखो क्या हो जाएगा, ये तो हमारा टेन हो गया और ये फाइव है, और इसके नंबर देखो, सॉरी इसके दाईं तरफ क्या है, छोटा नंबर है, तो ये जाके इससे मिल जाएगा, तो फाइव प्लस वन सिक्स हो जाएगा, तो टेन प्लस सिक्स सिक्सटीन।
उसी तरीके से देखो आपको आगे है सेवेंथ में क्या आपको देखो ये टेन है आपका और ये फाइव है और इसके आगे देखो वन के सिंबल है, तो ये टेन हो गया। और देखो बड़े नंबर के आगे तीन वन के सिंबल है, तो ये तीनों जाके फाइव से मिल जाएंगे, तो फाइव प्लस थ्री कितना हो जाएगा एट, और इसमें टेन प्लस हो जाएगा कितना हो जाएगा एटीन। अब देखो यहाँ पे लास्ट में आपको क्या है, एट्थ में आपको वन का सिंबल है और टेन का है। एक नियम हमने अभी देखा था, क्या था कि अगर जो ये वन का सिंबल है अगर कोई भी नंबर से पहले आता है, कोई भी नंबर की बाईं तरफ आता है, तो वो उससे माइनस हो जाता है, ठीक है, उससे घट जाता है। तो टेन में से हम वन निकाल देंगे, क्या हो जाएगा नाइन हो जाएगा, ठीक है। इस तरह आपको लिखना है। अभी देखते हैं आगे आपको क्या दिया हुआ है। थर्ड में देखो आपको है fill in the empty boxes, मतलब आपको जो खाली बॉक्स दिया है ये सब इसको भरना है। कैसे देखो यहाँ पे आपको नंबर्स है, यहाँ पे देखो आपको नंबर्स दिया गया है वर्ड्स में, थ्री हो गया, सिक्स हो गया, फिफ्टीन हो गया, मतलब यहाँ पे तीन है, यहाँ पे छः है, यहाँ पे पंद्रह है, और यहाँ पे रोमन न्यूमरल्स है, मतलब ये थ्री आप रोमन में कैसे लिखोगे, ये जो एट यहाँ पे है तो ऊपर वाले ब्लैंक में आप देखो नंबर वर्ड्स में कैसे लिखोगे वो आपको बताना है। तो हम देखते हैं थ्री, तो हमने अभी देखा था वन के लिए कौन सा, कौन सा सिंबल हम इस्तेमाल करते हैं, ये वाला, और इस सिंबल को हम कितनी बार इस्तेमाल कर सकते हैं, तीन बार। तो यहाँ पे थ्री है, मतलब हम इस सिंबल का इस्तेमाल करके हम यहाँ पे लिख सकते हैं, हम थ्री लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखो थ्री आप ऐसे लिख दो, ओके। आगे देखो अभी क्या है, आपको यहाँ पे क्या है, ये सिंबल किसका है, फाइव का है, और ये किसका रहेगा, वन का रहता है। तो देखो ये तीन बार वन का है। हमने क्या नियम पढ़ा था, बड़े नंबर के दाईं तरफ अगर कोई भी नंबर, कोई भी छोटा नंबर रहे तो वो बड़े नंबर से जाके मिल जाता है। तो ये फाइव है, plus one six, plus one seven, plus one eight, तो यहाँ पे आपको एट लिख देना है, ओके। आपको ऐसे एट लिख देना है। उसके बाद देखो क्या है, सिक्स। सिक्स हम कैसे लिखते हैं, सिक्स के लिए देखो पहले आपको ये फाइव का सिंबल बना देना है और उसके बाद वन का। तो क्या होएगा, जो ये बड़ा नंबर है उसके आगे वाला छोटा नंबर इससे जाकर मिल जाएगा, तो क्या हो जाएगा फाइव प्लस वन सिक्स। उसके बाद क्या है देखो आपको ये क्या दिया हुआ है, आपको टेन का सिंबल है, फिर वन का सिंबल है, तो क्या होएगा बड़े नंबर के दाईं तरफ अगर छोटा नंबर रहेगा वो बड़े नंबर से जाकर मिल जाता है। तो क्या हो गया ten plus one eleven plus one twelve, हम ट्वेल्व ऐसे लिखेंगे, ठीक है। तो हो जाएगा ट्वेल्व, यहाँ पे आपको ऐसे ट्वेल्व लिख देना है, ठीक है। अभी देखो है आपका फिफ्टीन, फिफ्टीन हम कैसे लिखेंगे, पहले तो देखो हम लिख देते हैं टेन, टेन का सिंबल लिख देते हैं, एक्स जो रहता है ये टेन हो गया। अब हम फाइव कैसे लिखेंगे, देखो हम आई को तो तीन बार ही इस्तेमाल कर सकते हैं, ऐसा तो नहीं कर सकते हैं कि ये आई जो है वन का सिंबल है तो हम इसको पांच बार लिख दे, नहीं, तीन से ज्यादा हम नहीं लिख सकते हैं। तो हमें क्या करना है, फाइव वाला सिंबल कौन सा रहता है हमें याद है, फाइव वाला सिंबल देखो ये है वी, तो क्या करना है हमें वी लिख देना है। तो क्या हो गया ये फिफ्टीन हो गया। अभी देखो ये कौन सा वाला सिंबल है हम देखते हैं, एक्स।
एक्स मतलब क्या होता है टेन, उसके आगे देखो आई, आई मतलब होता है वन, फिर उसके आगे एक्स मतलब टेन। हमने एक नियम क्या पढ़ा था कि अगर कोई भी नंबर से पहले ये आई जो वन का सिंबल है आएगा तो वो नंबर से उसको घटा दिया जाएगा। तो टेन में से वन निकल जाएगा, कितना हो जाएगा नाइन। तो देखो यहाँ पे टेन है और यहाँ पे नाइन हो गया, तो क्या हो जाएगा नाइनटीन, ठीक है। यहाँ पे आपको नाइनटीन लिख देना है, सॉरी वर्ड्स में आपको लिखना है। तो वर्ड्स में आप कैसे लिखोगे, नाइन नाइनटीन, ठीक है, नाइनटीन आपको लिख देना है। आगे देखते हैं अभी आपको आगे का फोर्थ में देखो क्या है, write the numbers using Roman numerals. आपको क्या बोला गया है कि यहाँ पे आपको रोमन न्यूमरल्स का इस्तेमाल करके रोमन में नंबर लिखना है। हमें यहाँ पे इंटरनेशनल नंबर दिया गया है जैसे हम लिखते हैं वो, यहाँ पे आपको रोमन में लिखना है। तो ये नाइन है, नाइन हम कैसे लिखते हैं, हम देखो काम करेंगे, पहले वन लिख देंगे, वन वाला सिंबल लिख देंगे, और उसके बाद ये टेन वाले लिख देंगे। तो क्या होएगा, ये वन जो भी नंबर के बाईं तरफ रहता है उससे माइनस हो जाता है, तो ये टेन है, टेन माइनस वन क्या हो गया, नाइन हो गया, ठीक है। आगे देखो क्या है, सेकंड में आपको टू दिया है, टू हम क्या करेंगे, हम आई के सिंबल को क्या करेंगे, आई का सिंबल क्या रहता है, वन के लिए रहता है, तो टू के लिए हम दो बार आई लिख देंगे, दो बार ऐसे आई लिख देंगे, ये हो गया टू, ठीक है। उसके बाद देखो आपको क्या है, सेवनटीन है, सेवनटीन हम कैसे लिखेंगे, पहले टेन लिख देंगे और उसके आगे हम सेवन लिख देंगे, तो क्या होएगा, जो बड़ा नंबर है उसके आगे छोटा नंबर इससे प्लस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, सेवनटीन ही हो गया। ओके, फोर, फोर कैसे लिखेंगे हम, आई लिख देंगे हम और इसके आगे वी लिख देंगे जो फाइव का सिंबल है। तो ये देखो फाइव के बाईं तरफ है तो इससे माइनस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, फाइव माइनस वन फोर, हम फोर ऐसे लिखेंगे। ओके, उसके बाद इलेवन है, इलेवन कैसे लिखेंगे, पहले हम टेन का सिंबल लिख देंगे, उसके आगे हम वन लिख देंगे, तो क्या होएगा, ये नंबर है इलेवन सिंबल जो ये है ये इलेवन का सिंबल है। ओके, उसके बाद आपको एटीन, एटीन कैसे हम लिखेंगे, पहले हम टेन का सिंबल लिखेंगे, उसके बाद एट का लिख देंगे, एट का। ओके, ऐसे रहेगा, ठीक है। आगे देखते हैं अभी आपको फिफ्थ में क्या दिया है। फिफ्थ है आपको in the table below each given number is written in international number, international numerals and then again in Roman numerals. क्या बोला गया है कि जो नीचे आपको टेबल दिया गया है, पहले देखो आपको इंटरनेशनल नंबर में लिखा गया है, मतलब जैसे हम लिखते हैं नंबर वैसे लिखा गया है, और उसके नीचे रोमन में दिया गया है, जैसे हम अभी सीख रहे हैं वो वाले नंबर में दिया गया है। If it is written correctly in Roman numerals put right in the box under it, if it, uh, if not put wrong and correct it. क्या बोला है कि अगर ये दोनों नंबर सही है तो आपको क्या करना है, नीचे आपको राइट का ऐसे टिक कर देना है, अगर गलत है तो आपको ऐसे देखो क्रॉस कैसे करके उसके नीचे सही लिखना है कि सही नंबर क्या आएगा।
अब देखो बच्चों हम देखते हैं यहाँ पे क्या है, ये बिल्कुल सही, ये फोर है। अब फोर के नीचे देखो हम रोमन में फोर कैसे लिखते हैं, ये देखो यहाँ पे क्या है, चार बार आई का सिंबल है, मतलब चार बार इन्होंने वन लिखा है। तो हमने नियम क्या पढ़ा था, हम आई को तीन बार ही लिख सकते हैं, तीन से ज्यादा नहीं लिख सकते रोमन में। तो ये क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। तो अब कैसे रॉन्ग कर देना है। हम देखो फोर कैसे लिखते हैं, फोर के लिए हमें देखो हम आई सिंबल को तीन बार ही लिख सकते हैं, तो उसके आगे हमें सोचना पड़ेगा दूसरा सिंबल कौन सा है, फाइव है। तो देखो ये फाइव का हो गया सिंबल। अब देखो अब इसको आपको फोर बनाना है, तो फोर बनाने के लिए अगर आप इसके दाईं तरफ आई लिखोगे तो ये तो जाके इससे मिल जाएगा, जुड़ जाएगा, तो ये सिक्स बन जाएगा। और अगर यही नंबर आप इसके बाईं तरफ लिखोगे, यहाँ पे अगर आप लिखोगे तो क्या होएगा, ये फाइव से जाके माइनस हो जाएगा, घट जाएगा, तो फाइव में से वन निकल जाएगा तो क्या होएगा, फोर हो जाएगा। तो हम ऐसे फोर लिखते हैं। उसके आगे क्या है देखो सिक्स, सिक्स देखो हम रोमन में कैसे लिखते हैं, ये देखो ये है फाइव का सिंबल, ये है वन का। अब देखो ये वन जो है फाइव के आगे है, मतलब बड़े नंबर के आगे है, तो ये बड़े नंबर से जाके जुड़ जाएगा, तो क्या आएगा फाइव प्लस वन सिक्स, तो ये आपका राइट है, ठीक है। अगर यही पहले रहता तो क्या बन जाता, फोर बन जाता, ऐसा हो जाता, ओके। अब देखो अभी यहाँ पे क्या है आपको एट, एट के लिए आपको यहाँ पे देखो क्या दिया गया है, आपको देखो दो आई का है, मतलब दो वन है और फिर टेन है, और ये नंबर के बाईं तरफ दिया गया है, ओके। मतलब ये क्या है, सही है गलत है बताओ आप। ये बच्चों गलत है, क्योंकि अभी हमने नियम पढ़ा था कुछ टाइम पहले कि जो ये आई का जो वन का सिंबल है कोई भी नंबर के बाईं तरफ सिर्फ एक ही बार लिखा जा सकता है, एक से ज्यादा बार नहीं लिखा जा सकता, तो ये गलत हो गया। अगर आपको एट लिखना है तो क्या करना है आपको, ये फाइव का सिंबल आपको बनाना है, उसके आगे हम तीन बार ये वन का सिंबल बना देंगे, देखो ऐसे, तो ये हो गया हमारा एट, ठीक है। आगे देखो सिक्सटीन है आपका, सिक्सटीन का सिंबल यहाँ पे क्या है, देखो ये एक्स है मतलब टेन है, और ये फाइव है और यहाँ पे वन है, तो फाइव बड़ा नंबर है, उसके आगे राइट में वन छोटा नंबर है, तो फाइव प्लस वन हो जाएगा सिक्स, तो यहाँ पे टेन है और यहाँ पे सिक्स है, तो कितना टेन प्लस सिक्सटी सिक्स कितना हो जाएगा सिक्सटीन, तो ये राइट है। अभी देखो यहाँ पे आपको फिफ्टीन दिया गया है और यहाँ पे क्या लिखा है, फाइव को तीन बार लिखा है, देखो वन टू थ्री, तो मतलब ये राइट है रॉन्ग है बताओ आप, ये रॉन्ग है, ठीक है बच्चों, इसको हम रॉन्ग दे देंगे। अब देखो रीजन क्या है, वजह क्या है इसको रॉन्ग होने की, क्योंकि अभी हमने पीछे नियम पढ़ा था कि जो फाइव है, ये जो जो फाइव वाला सिंबल है वी, इसको हम एक से ज्यादा बार नहीं लिख सकते हैं। आप इस नंबर का इस्तेमाल सिर्फ एक ही बार कर सकते हो, ऐसा आप नहीं कर सकते हो कि वी का आप दो बार लिख के आप उसको टेन बना दो। टेन के लिए हमारा सिंबल है एक्स, और फिफ्टीन लिखना है तो आप इसको, पहली बात आप इसको एक से ज्यादा बार इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो फिफ्टीन आपको लिखना है, क्या करना है, यहाँ पे देखो ये एक्स हो गया जो टेन का सिंबल हो गया, उसके बाद आपको इसमें कितना और जोड़ना है, पाँच और जोड़ना है तो ये पंद्रह बनेगा, फिफ्टीन बनेगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे फाइव वाला सिंबल लिख देना है। तो क्या आएगा, बड़े नंबर के दाईं तरफ छोटा नंबर, तो टेन प्लस फाइव फिफ्टीन, ऐसे करना है। ओके, आगे देखो अभी आपको यहाँ पे क्या दिया है, समथिंग मोर, मतलब कुछ और। क्या है देखो, L C D and M are also used as Roman numerals. क्या बोला है कि एल सी डी और एम भी रोमन न्यूमरल जैसा इस्तेमाल किया जाता है। कैसे, वो देखो यहाँ पे है रोमन न्यूमरल, यहाँ पे आपको कुछ रोमन न्यूमरल दिए हैं और यहाँ पे इंटरनेशनल नंबर जो हम लिखते हैं वो आई की जगह ये जो वन है वो आई की जगह लिखा जाता है, हमें पता है, और वी जो है फाइव की जगह लिखा जाता है, वो भी हमें पता है, हमने अभी पढ़ा है। और टेन की जगह हम एक्स लिखते हैं, ये भी हमें पता है। लेकिन अगर आपको रोमन में फिफ्टी लिखना है, पचास लिखना है, तो उसकी जगह आपको एल लिखना है, ना कि आपको एक्स को लिखना है, ठीक है, आपको पचास लिखना है। और अगर आपको हंड्रेड लिखना है, मतलब आपको सौ अगर लिखना है, तो उसके जगह आपको सी लिखना है, ठीक है, सी आप लिख सकते हो। अगर आपको फाइव हंड्रेड लिखना है तो उसकी जगह आप डी लिख सकते हो, ठीक है। और आपको वन थाउजेंड अगर लिखना है तो उसकी जगह आप एम लिख सकते हो। ओके, ये सब और भी नंबर है जो रोमन नंबर के जो इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। कैसे, फिफ्टी की, की जगह एल, हंड्रेड की जगह सी, फाइव हंड्रेड की जगह डी, थाउजेंड की जगह एम। ये आप याद कर लो, अगर आपको कभी कोई पूछा तो आपको काम आएगा। ओके, ये आपको एग्जाम में भी हो सकता है, आ सकता है, तो आप इसको पढ़ लेना। अभी देखो एक्टिविटी में क्या दिया है, apart from clocks and watches where else do we see Roman numerals. मतलब कि आपकी घड़ी जो रहती है दीवार पे जो टंगी रहती है या जो आप हाथ में पहनते हो, उसके अलावा आप और कहाँ पे रोमन न्यूमरल्स देखते हो। तो देखो बच्चों, आपके क्लास में, आपके क्लास के बाहर, क्लासरूम के बाहर लिखा रहता है क्लास वन ऐसे, फर्स्ट ऐसे, देखो फर्स्ट क्लास का रहता है ऐसे रहता है, सेकंड का ऐसे लिखा रहता है, थर्ड क्लास का ऐसे लिखा रहता है। तो देखो ये हमारी क्लास के बाहर भी रहता है। ओके, लाइब्रेरी आप जाओ वहाँ पे भी ऐसा लिखा रहता है, तो बहुत सारी जगह में ये देखने मिल जाता है। ओके, तो बच्चों यहाँ पे हमारा पहला जो चैप्टर था वो हो गया है रोमन न्यूमरल्स। तो बच्चों यहाँ पे आपको क्या-क्या चीजें याद रखनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखो ये चैप्टर में क्या है, देखो इसमें पहला नियम क्या है, आपको जो भी नंबर अगर आप देखो लिखोगे, अगर ये वन का जो सिंबल है इसको दो बार लिखे तो इसको हम जोड़कर जो भी नंबर बनता है, जैसे दो बार है तो वन प्लस वन टू। अब देखो ये टेन का सिंबल एक्स है तो एक्स प्लस एक्स क्या होएगा, मतलब टेन प्लस टेन ट्वेंटी, ऐसे करना है, ठीक है। और उसमें भी एक नियम है, जो ये वन का सिंबल है आई और जो टेन का सिंबल एक्स है, इसको आप लगातार सिर्फ तीन बार ही लिख सकते हो, उससे ज्यादा नहीं। ऐसा नहीं है आप फोर्टी के लिए टेन को चार बार लिख दोगे, वैसा नहीं है। अगर समझ लो आप बोलोगे कि एक्स को ऐसे चार बार हम लिख दिए तो क्या होगा, ten plus ten twenty plus ten thirty plus ten forty, forty हो जाएगा। ये गलत है, ऐसा आप नहीं कर सकते हो, क्योंकि इस नंबर को और वन को आप तीन बार ही लगातार लिख सकते हो।
रूल नंबर थ्री, नियम थ्री क्या है वो हम देखते हैं। नियम थ्री में क्या है आपको कि आप अगर कोई भी छोटा नंबर बड़े नंबर के आगे लिखोगे तो वो नंबर से जाके मिल जाता है, ठीक है, वो नंबर में जाके ऐड हो जाता है। देखो ये फाइव का सिंबल है, ये वन का सिंबल है, तो फाइव वन के आगे आया तो क्या आएगा, फाइव प्लस वन सिक्स हो गया। एक और रूल देखो, ये जो वन का सिंबल है आई, ये कोई भी नंबर से पहले अगर आएगा, मतलब कोई भी नंबर के बाईं तरफ अगर आएगा तो वो नंबर से वो घट जाएगा, वो नंबर से उसे उतना माइनस कर दिया जाएगा। जैसे देखो फाइव से पहले वन आया तो फाइव माइनस वन फोर। एक और नियम है, जो फाइव का सिंबल है इसको सिर्फ आप एक बार ही लिख सकते हो, लगातार इसको दो बार आप नहीं लिख सकते हो। ओके, अब देखो कोई कोई लोग बोलेंगे ये फाइव का सिंबल है तो इसे हम दो बार लिख दे तो क्या होगा, फाइव प्लस फाइव टेन हो जाएगा। नहीं, ये नंबर को आप सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल सकते, कर सकते हो। ओके, ये कुछ नियम थे, इसको आपको याद रखना है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी इसके अगले वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर दूंगा जिसका नाम है नंबर वर्क। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला चैप्टर भी मिले। अगर आपको ये चैप्टर अच्छा लगा हो तो ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.